अगर आपका बजट 15 से बीस हज़ार के बीच में और इस प्राइस रेंज में आप एक वीवो का बेस्ट 5G smartphone लेना चाहते हैं तो आप बिल्कुल सही वीडियो पे आए। बीस हज़ार रुपये के अंडर तक में दोस्तों वीवो का बहुत सारा स्मार्टफोन मिल रहा था, लेकिन काफ़ी रिसर्च, रिव्यू और एनालिसिस करने के बाद हमने सिर्फ पांच उन्हीं स्मार्टफोन को सेलेक्ट किया है जो प्राइस के हिसाब से सभी फीचर्स में काफ़ी अच्छा है। पंद्रह से बीस हज़ार के प्राइस रेंज में तो सभी फोन मिलता ही है। एक फोन ऐसा है जो आपको तेरह हज़ार रुपये के प्राइस में भी मिल जाता है और काफ़ी बेस्ट है और अभी जो है मार्केट में काफ़ी ज़्यादा सेल भी हो रहा है। और अगर आप ब्लॉगिंग करते हैं या फिर रील्स शूट करके जो है सोशल मीडिया पे डालते हैं तो उसके लिए बेस्ट कैमरा वाला फोन भी मिल जाएगा, जैसे कि सेल्फी कैमरा 44 मेगापिक्सल का मिलेगा 4K में वीडियो रिकॉर्डिंग के साथ। मतलब कि हर फोन में अलग अलग बेस्ट फीचर्स मिलता है, तो आप वीडियो को जरूर लास्ट तक देखिएगा, तभी इन पांचों में से आप अपने लिए एक बेस्ट फोन खरीद पाएंगे। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो हमारे लिस्ट में पांचवें नंबर पे आता है vivo t2x 5g। और मैं आपको बता दूं कि इन सभी स्मार्टफोन को प्राइस और स्पेसिफिकेशन के बेस पे हमने रैंक किया है, तो जैसे जैसे आगे बढ़ता जाएगा रैंक उस हिसाब से आपको जो है बेस्ट फोन देखने को मिलेगा। तो चलिए इस फोन के बारे में हम आपको डिटेल से बता देते हैं पहले। तो सबसे पहले डिजाइन और बिल्ड क्वालिटी की बात करें, गुड लुकिंग स्मार्टफोन है ये। बैक और फ्रंट दोनों प्लास्टिक का मिल जाता है। बैक पैनल पे थोड़ा बहुत फिंगरप्रिंट के निशान आपको देखने को मिलेगा अगर आप फोन को बिना कवर के यूज करेंगे तो। एक सौ चौरासी ग्राम वेट के साथ आता है, तो फोन उतना भारी फील कराता नहीं है। मैंने दोस्तों अभी अपने एक फ्रेंड को ये फोन को खरीदवाया है, काफी बेस्ट फीचर्स के साथ आता है। अगर आपका बजट तेरह हजार रुपये है तो इसके सिक्स जीबी रैम और one twenty eight GB storage वाला वेरिएंट खरीद पाएंगे। चलिए इस फोन के मेन मेन फीचर्स के बारे में हम आपको बताते हैं। तो सबसे पहले डिस्प्ले की बात करें तो six point five eight inch का I P S L C D panel दिया गया है, जो कि सिर्फ सिक्सटी हर्ट्ज रिफ्रेश रेट के साथ आता है, जिसके चलते आपको जो बैटरी बैकअप काफी बेस्ट मिल जाता है इस फोन में। मतलब कि जितना हाई रिफ्रेश रेट होता है बैटरी बैकअप में उतना ही आपको कम देखने को मिलेगा फोन में। तो एक फायदा ये है कि कम रिफ्रेश रेट के चलते आपको बैटरी बैकअप बेस्ट मिलेगा, लेकिन कम से कम नाइन्टी हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट होता तो और भी बेस्ट होता। फिर भी प्राइस के हिसाब से डिस्प्ले काफी अच्छा ही मिल जाता है फाइव जी फोन में। इसके बैक साइड में आपको डुअल कैमरा का भी सेटअप मिल जाता है। फिफ्टी मेगापिक्सल का मेन लेंस है, दो मेगापिक्सल का माइक्रो लेंस है। सेल्फी के लिए एट मेगापिक्सल का कैमरा दिया गया है। बैक कैमरे से थर्टी एफपीएस पर टेन एटी पी तक में वीडियो रिकॉर्डिंग कर सकते हैं। कैमरा में मतलब कि काफी अच्छा है और वीवो का फोन तो स्पेशली कैमरा में बेस्ट माना ही जाता है, क्योंकि काफी पावरफुल इसका जो है लेंस होता है, तो काफी अच्छा फोटो क्लिक करके दे देता है। Night mode, slow motion, HDR, panorama जैसे फीचर्स भी मिल ही जाता है कैमरे में। बैटरी बैकअप के लिए पाँच हजार मिली एम्पियर का बैटरी भी दिया गया है। चार्जिंग के लिए एटीन वाट का एडाप्टर मिलता है। चार्जिंग स्पीड में आपको एवरेज ही मिलेगा, ये फोन उतना कुछ खास है नहीं चार्जिंग स्पीड में, लेकिन बैटरी बैकअप आपको आराम से एक दिन तक का दे देता है। लेकिन वीवो का ये सभी स्मार्टफोन फास्ट चार्जिंग को सपोर्ट करता है, तो आप अलग से हाई स्पीड वाले एडाप्टर को यूज करते हैं चार्जिंग के लिए तो आपको चार्जिंग स्पीड भी काफी फास्ट मिल जाएगा। अगर आप इस एटीन वाट वाले एडाप्टर को यूज करेंगे चार्जिंग के लिए तो कम से कम डेढ़ घंटे तक का समय लेता है जीरो से हंड्रेड परसेंट तक चार्ज करने के लिए। परफॉर्मेंस के लिए मीडियाटेक डायमेंसिटी सिक्स जीरो टू जीरो का फाइव जी चिपसेट है, सेवन नैनोमीटर पे बना है, तो परफॉर्मेंस भी काफी ठीक ठाक मिल जाएगा इस फोन में। मीडियम सेटिंग में आप एवरेज गेम प्ले कर सकते हैं, जैसे कि एक दो घंटा रेगुलर। ज्यादा गेम प्ले करने पे आपको फोन में हीटिंग इशू देखने को मिलेगा। एंड्रॉइड थर्टीन के साथ आता है, फनटच थर्टीन पे वर्क करता है। काफी लेटेस्ट वाला ओएस भी दिया गया है, ब्लोटवेयर आपको इस फोन में ना के बराबर देखने को मिलेगा। काफी अच्छा फाइव जी फोन है, एवरेज गेम प्ले के लिए काफी अच्छा फोन है। बाकी आपको कैमरा भी काफी अच्छा मिल जाता है, बैटरी बैकअप भी बेस्ट दिया गया है ही।
तेरह हज़ार रुपये के प्राइस में इसका सिक्स जीबी रैम और one twenty eight GB storage वाला वेरिएंट मिल जाता है, जो कि काफी अच्छी बात है। तो आप इस फोन को खरीद सकते हैं, वैल्यू फॉर मनी स्मार्टफोन खरीदने के बाद आपका पैसा वेस्ट नहीं जाएगा और ना ही आपको पछतावा होगा। तो चौथे नंबर पे आता है वीवो वाई फिफ्टी सिक्स। काफी अच्छा फाइव जी स्मार्टफोन है ये, थोड़ा सा पुराना भी है ये फोन भी, लेकिन फीचर्स काफी तगड़ा मिलता है। इस फोन का बेस वेरिएंट आपको अठारह हजार रुपए के प्राइस तक में मिल जाएगा। बाकी अब ये देखते हैं कि प्राइस के हिसाब से फीचर्स बेस्ट मिलता भी है या नहीं। तो सबसे पहले डिजाइन और बिल्ड क्वालिटी की बात कर लें तो ये फोन बैक और फ्रेम दोनों प्लास्टिक के साथ आता है। काफी हल्का फील कराता है स्मार्टफोन, सिर्फ एक सौ चौरासी ग्राम वेट के साथ आता है। काफी लाइट वेट स्मार्टफोन है, हैंड फील काफी अच्छा देता है क्योंकि एवरेज साइज का डिस्प्ले मिलता है तो फोन उतना बड़ा साइज का भी है नहीं। और इस फोन में भी आपको हाइब्रिड स्लॉट ही मिलेगा, तो दो फाइव जी सिम कार्ड एक साथ यूज करेंगे या फिर एक सिम कार्ड के साथ एक मेमोरी कार्ड। चलिए इस फोन के मेन मेन फीचर्स की बात करते हैं। तो सबसे पहले डिस्प्ले की बात करें तो 6.58 इंच का एक एवरेज साइज का पैनल मिलता है। आईपीएस एलसीडी पैनल है, सिक्सटी हर्ट्ज रिफ्रेश रेट के साथ आता है। जिस तरह से इसका प्राइस है अठारह हजार रुपये, इस प्राइस पे आपको जो है अदर ब्रांड के फोन में एमोलेड पैनल भी मिलेगा और साथ में कम से कम नाइन्टी हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट भी मिलेगा। तो प्राइस के हिसाब से डिस्प्ले उतना कुछ खास मिलता नहीं है, एवरेज ही डिस्प्ले बोलेंगे। चलिए इस फोन के कैमरे की बात करते हैं तो बैक साइड में डुअल कैमरा का सेटअप दिया गया है। 50 मेगापिक्सल का मेन लेंस दिया गया है, 2 मेगापिक्सल का डेप्थ सेंसर है। सेल्फी के लिए 16 मेगापिक्सल का कैमरा दिया गया है। बैक और फ्रंट दोनों कैमरे से 30 एफपीएस पर 1080p तक में वीडियो रिकॉर्डिंग कर पाएंगे। काफी अच्छा कैमरा में ये phone night mode, slow motion, HDR, panorama जैसे फीचर्स मिलता है। वीवो के इन सभी फोन में आपको कैमरे की तरफ से कोई भी शिकायत का मौका नहीं मिलेगा। स्पेशली कैमरा के लिए वीवो का फोन जाना भी जाता है, चाहे वो फोटो क्वालिटी हो या फिर वीडियो रिकॉर्डिंग क्वालिटी, आपको काफी बेस्ट मिलता है, कोई भी शिकायत का मौका नहीं मिलेगा कैमरे की तरफ से। बैटरी बैकअप और चार्जिंग स्पीड के लिए पाँच हज़ार मिली एम्पियर का बैटरी मिलता है। चार्जिंग में भी आपको एवरेज ही मिलेगा, ओनली एटीन वाट का एडेप्टर दिया गया है। बैटरी बैकअप तो आपको नॉर्मली एक दिन तक का देखने को मिल जाता है आराम से, हैवी यूज करने के बाद भी। नॉर्मल यूज करने पे आपको डेढ़ दिन तक का बैटरी बैकअप दे देगा। तो बैटरी बैकअप में तो ठीक मिल जाता है, लेकिन अगर आप फास्ट चार्जिंग चाहते हैं तो आपको अलग से थर्टी थ्री वाट वाले एडेप्टर को कम से कम यूज करना पड़ेगा। परफॉर्मेंस के लिए मीडियाटेक डायमेंसिटी सेवन हंड्रेड का फाइव जी चिपसेट दिया गया है, सेवन नैनोमीटर पे बना है, काफी अच्छा है परफॉर्मेंस में भी। फुल सेटिंग में गेम प्ले कर सकते हैं दो तीन घंटा रेगुलर, आपको कोई भी हीटिंग इशू या फिर लैगिंग प्रॉब्लम फोन में देखने को नहीं मिलेगा। हैवी गेमिंग के लिए काफी अच्छा फोन है, लेकिन ज्यादा भी गेम प्ले नहीं कर सकते हैं इस फोन में, जैसे कि आप रेगुलर पाँच छह घंटा गेम प्ले नहीं कर पाएंगे। फुल सेटिंग में एवरेज गेमिंग के लिए काफी अच्छा है। बाकी आपको सभी फीचर्स काफी अच्छा मिल जाता है, जैसे कि बैटरी बैकअप बेस्ट मिल जाता है, कैमरा स्पेशली इस फोन का काफी तगड़ा है। डिस्प्ले प्राइस के हिसाब से उतना कुछ खास मिलता नहीं है। तो अगर आपका बजट अठारह हजार रुपये और वीवो का एक बेस्ट फाइव जी फोन चाहते हैं तो इससे भी बेस्ट आपको मिलेगा नहीं। थर्ड नंबर पे आ जाता है Vivo Y seventy five five G. काफी अच्छा फोन है ये भी। ये फोन आपको उन्नीस हजार रुपये के प्राइस में मिलेगा, इसका बेस वेरिएंट काफी अच्छा फोन है। प्राइस के हिसाब से इस फोन में आपको सभी फीचर्स काफी अच्छा मिल जाता है। सबसे पहले इस फोन के डिजाइन और बिल्ड क्वालिटी की बात करें तो बैक और फ्रेम दोनों प्लास्टिक का दिया गया इस फोन का एक सौ सत्तासी ग्राम वेट के साथ आता है और हाइब्रिड स्लॉट मिल जाता है। काफी हल्का फील कराता है ये स्मार्टफोन, बिल्ड क्वालिटी काफी अच्छा मिल जाता है, बाकी आप अपने हिसाब से देख सकते हैं। चलिए इस फोन के मेन मेन फीचर की बात करते हैं तो सबसे पहले डिस्प्ले के बारे में कहें तो 6.58 इंच का एवरेज साइज का आईपीएस एलसीडी पैनल दिया गया है, फुल एचडी प्लस है और ओनली सिक्सटी हर्ट्ज रिफ्रेश रेट के साथ आता है। मतलब कि कम से कम नाइन्टी हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट होना चाहिए। मतलब कि फिर से आपको इस फोन में भी प्राइस के हिसाब से डिस्प्ले उतना कुछ खास मिल रहा है नहीं, लेकिन कैमरे में ये फोन काफी अच्छा है। बैक साइड में ट्रिपल कैमरा का सेटअप मिलता है, 50 मेगापिक्सल का मेन लेंस दिया गया है और दो दो मेगापिक्सल का माइक्रो लेंस और डेप्थ सेंसर है। सेल्फी के लिए सिक्सटीन मेगापिक्सल का कैमरा दिया गया है। बैक और फ्रंट दोनों कैमरे से थर्टी एफपीएस पर टेन एटी तक में वीडियो रिकॉर्डिंग का ऑप्शन मिलता है। फोटो क्वालिटी काफी अच्छा देखने को मिलता है। फोटो क्लिक करने के बाद जूम करने पे फटता नहीं है, मतलब कि डिटेलिंग काफी अच्छा आता है। लो लाइट में भी आप काफी अच्छा फोटो क्लिक कर पाएंगे इस फोन से, मतलब कि कैमरे में आपको कोई भी शिकायत का मौका मिलेगा नहीं। बाकी बैटरी बैकअप के लिए पाँच हज़ार मिली एम्पियर का बैटरी दिया गया है और फिर से ओनली एटीन वाट का एडेप्टर, यानी कि आपको चार्जिंग स्पीड एवरेज ही मिलेगा। फास्ट चार्जिंग के लिए आपको अलग से हाई स्पीड वाला एडेप्टर को यूज करना पड़ेगा। इस फोन के परफॉर्मेंस की बात करें तो मीडियाटेक डायमेंसिटी सेवन हंड्रेड का फाइव जी चिपसेट दिया गया है, सेवन नैनोमीटर पे बना है। तो परफॉर्मेंस में ये फोन भी काफी तगड़ा देखने को मिल जाता है। गेमिंग के लिए ये फोन काफी अच्छा है, हैवी गेम प्ले कर सकते हैं इस फोन में। फुल सेटिंग में आप जो है तीन चार घंटा भी रेगुलर गेम प्ले करते हैं फिर भी आपको फोन में हीटिंग इशू और लैगिंग प्रॉब्लम देखने को नहीं मिलेगा। तो कैमरा और परफॉर्मेंस में बेस्ट है, बैटरी बैकअप भी काफी अच्छा मिल जाता है। प्राइस के हिसाब से डिस्प्ले एवरेज इस फोन का मिलता है। तो अगर आपका बजट अठारह हजार रुपये और इस प्राइस में वीवो का एक बेस्ट गेमिंग फोन लेना चाहते हैं तो ये फोन आपके लिए काफी अच्छा ऑप्शन होगा। अब सेकंड नंबर पे आता है vivo T two five G। ये एक लेटेस्ट फाइव जी स्मार्टफोन है। इस फोन का भी स्पेशली मुझे कैमरा और प्रोसेसर काफी ज्यादा पसंद आया, साथ में डिस्प्ले भी काफी हेवी दिया गया उन सभी फोन से। तो चलिए इस फोन के बारे में हम डिटेल से जान लेते हैं। तो डिजाइन और बिल्ड क्वालिटी में काफी बेस्ट फील कराता है ये फोन। सिर्फ एक सौ बहत्तर ग्राम वेट के साथ आता है, तो काफी हल्का और पतला स्मार्टफोन है। बैक और फ्रेम प्लास्टिक का ही दिया गया और हाइब्रिड स्लॉट मिलता है। तो दो फाइव जी सिम कार्ड एक साथ यूज करेंगे या फिर एक सिम कार्ड के साथ एक मेमोरी कार्ड। सिंगल स्पीकर के साथ इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट सेंसर दिया गया है। तो डिजाइन और बिल्ड क्वालिटी के मामले में काफी प्रीमियम लुक देता है, आपको काफी ज्यादा पसंद आएगा डिजाइन। चलिए इस फोन के मेन मेन फीचर्स की बात करते हैं। तो 6.38 इंच का एक एवरेज साइज का सुपर एमोलेड पैनल दिया गया है जो कि 90 हर्ट्ज हाई रिफ्रेश रेट के साथ आता है और साथ में 1300 नीट्स तक का पीक ब्राइटनेस दिया गया है। तो प्राइस के हिसाब से डिस्प्ले इस फोन में काफी हैवी मिल जाता है, जैसे कि एमोलेड पैनल दिया गया और हाई पीक ब्राइटनेस के साथ आता है ये। तो कड़ी धूप में भी फोन को यूज करते हैं तो आपको 50 से 60 परसेंट की ब्राइटनेस में भी काम चल जाएगा, ब्राइटनेस प्रॉब्लम नहीं होगा। अल्ट्रा स्मूथ पैनल मिलता ही है, तो गेमिंग करने में भी आपको मजा आएगा और साथ में वीडियोज भी आप काफी स्मूथली प्ले कर पाएंगे। वीडियो में आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं इस फोन के कैमरे की। तो बैक साइड में डुअल कैमरा का सेटअप दिया गया है। सिक्सटी फोर मेगापिक्सल का मेन लेंस है जो कि OIS को सपोर्ट करता है, दो मेगापिक्सल का डेप्थ सेंसर है। सेल्फी के लिए सिक्सटीन मेगापिक्सल का कैमरा दिया गया है। बैक और फ्रंट दोनों कैमरे से टेन एटी तक में वीडियो रिकॉर्डिंग का ऑप्शन मिलता है थर्टी एफपीएस पर। कैमरा में ये फोन स्पेशली काफी ज्यादा बेस्ट है, काफी बेस्ट क्वालिटी का फोटो क्लिक करके देता है ये फोन। लो लाइट में भी इस फोन से फोटो क्लिक करते हैं तो डिटेलिंग काफी अच्छा आता है। पैंतालीस सौ मिली एम्पियर का बैटरी भी दिया गया है एक अच्छा बैटरी बैकअप के लिए और साथ में फोर्टी फोर वाट का एडेप्टर मिल जाता है। तो फाइनली इस फोन में आपको जो है चार्जिंग स्पीड फास्ट मिल जाएगा। पैंतालीस से पचास मिनट में आराम से इस फोन को जीरो से हंड्रेड परसेंट तक चार्ज कर सकते हैं। तो बैटरी बैकअप काफी अच्छा मिलता है एक दिन तक का और साथ में चार्जिंग स्पीड भी काफी फास्ट मिलेगा। परफॉर्मेंस के लिए क्वालकॉम स्नैपड्रैगन सिक्स का फाइव जी चिपसेट दिया गया है, सिक्स नैनोमीटर पे बना है। तो फुल सेटिंग में फुल टाइम गेमिंग आराम से इस फोन में कर सकते हैं। काफी पावरफुल चिपसेट मिल जाता है, गेमिंग वगैरह में आपको कोई भी दिक्कत देखने को मिलेगा नहीं। एंड्रॉयड थर्टीन के साथ आता है, फनटच थर्टीन पे वर्क करता है। यूजर इंटरफेस इस फोन का काफी क्लीन मिल जाता है। कुल मिलाकर इस फोन के बारे में कहा जाए तो वीवो की तरफ से बीस हजार के प्राइस तक में आने वाला अभी तक का टॉप स्मार्टफोन है ये। ऑलराउंडर फाइव जी स्मार्टफोन है, सभी फीचर्स में काफी अच्छा मिलता है, तो आप इस फोन को खरीद सकते हैं। और टॉप पे आ जाता है vivo V twenty one five G. ये फोन उन यूजर्स के लिए बेस्ट है जिनका बजट मतलब कि बीस हजार रुपये से थोड़ा सा ज़्यादा है और वो एक बेस्ट कैमरा फोन चाहते हैं, जैसे कि वो सेल्फी वगैरह ज़्यादा क्लिक करते हैं या फिर व्लॉगिंग करते हैं या फिर जो है शॉर्ट्स वगैरह बना करके सोशल मीडिया अकाउंट पे डालते हैं, उनके लिए काफ़ी बेस्ट फोन है क्योंकि कैमरा इस फोन का काफ़ी हैवी मिलता है। तो चलिए इस फोन के बारे में हम आपको डिटेल से बताते हैं। तो सबसे पहले डिजाइन और बिल्ड क्वालिटी की बात कर लें तो डिजाइन और बिल्ड क्वालिटी में तो काफ़ी अच्छा फील कराता ही है। सिर्फ एक सौ छिहत्तर ग्राम वेट के साथ आता है। बैक और फ्रेम दोनों प्लास्टिक का मिलता है और हाइब्रिड स्लॉट देखने को मिल जाएगा इस फोन में। तो डिजाइन और बिल्ड क्वालिटी में काफी अच्छा है, डिजाइन आपको काफी ज्यादा पसंद आएगा। डिस्प्ले की बात करें तो एमोलेड पैनल मिलता है 6.44 इंच का, 90 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट दिया गया है, एच डी आर टेन प्लस का सपोर्ट है और 500 नीट्स तक का पीक ब्राइटनेस मिलता है डिस्प्ले पे। तो काफी अल्ट्रा स्मूथ पैनल मिल जाता है इस फोन में। गेमिंग करने में, वीडियो देखने में आपको काफी मजा आएगा, गेमिंग काफी स्मूथली प्ले कर पाएंगे। कैमरे के लिए बैक साइड में ट्रिपल कैमरा का सेटअप दिया गया है। 64 मेगापिक्सल का मेन लेंस मिलता है जो कि OIS को सपोर्ट करता है, 8 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड के लिए आ जाता है और 2 मेगापिक्सल का माइक्रो लेंस है। सेल्फी के लिए भी 44 मेगापिक्सल का कैमरा मिलता है जो कि OIS को सपोर्ट करता है। मतलब कि रियर और फ्रंट दोनों कैमरे में OIS का सपोर्ट मिलता है और दोनों कैमरे से 4K तक में वीडियो रिकॉर्डिंग कर सकते हैं 30 FPS पर। तो काफी बेस्ट क्वालिटी का कैमरा मिलता है आपको। कैमरे में आपको इस फोन की तरफ से कोई भी शिकायत का मौका नहीं मिलेगा। Night mode, slow motion, HDR, panorama जैसे फीचर्स भी मिल ही जाता है कैमरा में। तो कैमरे में काफी बेस्ट है और बैटरी बैकअप के लिए चार हजार मिली एम्पियर का बैटरी दिया गया है। तेजी से चार्जिंग के लिए 33 वाट वाला एडेप्टर। तो बैटरी बैकअप और चार्जिंग के सेट दोनों में भी आपको कोई भी शिकायत का मौका नहीं मिलेगा, काफी अच्छा मिल जाता है। परफॉर्मेंस के लिए प्रोसेसर भी काफी पावरफुल मिलता है। मीडियाटेक डायमेंसिटी 800U का 5G चिपसेट दिया गया है, 7 नैनोमीटर पे बना है। तो फुल सेटिंग में इस फोन में गेम प्ले कर सकते हैं, आपको कोई भी लैगिंग इशू या फिर हीटिंग प्रॉब्लम देखने को नहीं मिलेगा अगर आप फुल टाइम भी गेमिंग करते हैं इस फोन में। तो 3,36,000 के आसपास इसका अंततः स्कोर आता है। थोड़ा सा पुराना स्मार्टफोन है तो एंड्रॉइड 11 ही देखने को मिलता है। तो सभी फीचर्स आपको प्राइस के हिसाब से काफी बेस्ट मिल जाता है। स्पेशली इस फोन का कैमरा काफी हैवी है। कैमरे के लिए कोई फोन लेना चाहते हैं तो इक्कीस हजार रुपये के प्राइस तक में फोन मिलता है, आपके लिए बेस्ट होगा। अगर आप बैंक ऑफर्स का यूज करते हैं तो आपको आराम से हज़ार पंद्रह सौ का जो है डिस्काउंट भी मिल जाता है। तो ये फोन आपको बीस हज़ार रुपये के प्राइस तक में मिल जाएगा।